नमस्कार मैं हूँ मिर्दुन्जय और आप देख रहे हैं फोर्ट पिलर लाइब आपको बता दे कि दिल्ली में सुप्रिम कोट द्वारा आम आदमी पार्टी के पक्ष में मिली जीत के बाद आम आदमी पार्टी के राष्ट्रिय अध्यक्ष और मुख्यमंत्री अर्वीन केजरिवाल ने एक प्रेस कॉन्फरेंस का अवजन किया है जहां मीडिया से बात करते हुए अर्वीन केजरिवाल ने कहा कि यह जीत दिल्ली की जनता की जीत है लोकतंत्र की जीत है, सत्ति की जीत है सभी दिल्लिवासियों को बढ़ाई वहीं आगे अर्विन केजरिवाल ने कहा कि दिल्ली के लोगों के साथ जो अभी तक अन्याय हुआ है अब उसे सुप्रिम कोट ने न्याय दिया है और आगे क्या कुछ कह रहा है अरविन केजरिवाल देखिए इस वीडियो में सरकार है किसी में कॉंग्रेस की सरकार है किसी में आमादमी पार्टी की सरकार है वो सारे के सारे प्रधानमंत्री को एक तरह से पिता समान देखते हैं कि भई यह कोई मुसीबत आएगी तो हमारी मदद करेंगे लेकिन अगर जैसे यह 23 मई 2015 को आदेश पारित करके दिल्ली सरकार की पावर चीन ली गई आठ साल तक हमें बिना पावर के काम करना पड़ा काम रुक गया किसका फाइदा हुआ आज सुप्रींग कोट ने साबित कर दिया कि यह गलत था यह और बिलकुल गैर समविधानिक और था जितनी सख्त लैंग्विज के अंदर सुप्रींग कोट ने बोला है उससे यह साफ ने सबस्था और तो कोई मकसद नी था देश का थो भला नी दिल्ली का थो भला नी यह एक तो कि iteriya को मिल अगया प्राम कर नाजेगा